Hello friends, welcome to my channel Innovative Priya. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। independance day के अवसर पे मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ट्राई कलर बर्फ़ी बनाने की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। इस वीडियो को अंत तक देखें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस तुरंत मिल जाए। Happy Independence Day to all. So let's get started.
मैंने लिया है आधा लीटर गाय का दूध। इसे हमें एक बॉयल आने तक गैस पे रखना है। मिल्क अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है। इसमें ऐड करूँगी आधी कटोरी चीनी। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करूँगी दो कटोरी मिल्क पाउडर। इसे हमें लगातार चलाते रहना है ताकि लम्स का फॉर्मेशन ना हो। हमें गैस को मीडियम हाई रखना है। मैंने ऐड किया है दो चम्मच घी। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसे हम प्लेट में ट्रांसफ़र करके ठंडा कर लेंगे। मैंने कढ़ाई में लिया है दो चम्मच घी। इसमें ऐड करूँगी आधा कटोरी दूध।
इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करूँगी आधा कटोरी मिल्क पाउडर और इसे लगातार चलाते रहना है। इसमें ऐड करूँगी आधी कटोरी चीनी और इसे भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसे भी प्लेट में ट्रांसफ़र करके हम ठंडा कर लेंगे।
मैंने ऐड किया है orange and green food colour. इसे अच्छी तरह से मैं मिक्स कर लूँगी। मैंने बॉक्स को घी से ग्रीस कर दिया है। अब मैं इसे अच्छी तरह से स्पून की हेल्प से स्प्रेड कर लूँगी। इसी तरह मैं वाइट एंड ऑरेंज लेयर को भी अच्छी तरह से स्प्रेड कर लूँगी।
मैंने इसे गार्निश किया है कटे हुए काजू, पिस्ता और आलमंड से। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसे पीसेस में कट करके सर्व कर लिया है। हमारी मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस को कमेंट सेक्शन में शेयर करें। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and thank you so much for watching. Stay connected, enjoy.